हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग सीखने जा रहे हैं कॉटलिन में do while statement का इस्तेमाल। तो चलिए बिना समय गवाए हम लोग बढ़ते हैं सीधा अपने कोड एडिटर के ऊपर। देखिए यहाँ पे अगर जो बेसिक सिंटैक्स है कॉटलिन के do while का, वो मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे शो कर दे रहा हूँ। देखिए आपको शुरू करना है यहाँ पे डू, उसके बाद इस लूप का स्कोप ऑपरेटर खोल देना है, जो भी स्टेटमेंट्स आपको एग्जीक्यूट करवाने हैं वो आपको यहाँ पे लिख देने हैं। उसके बाद लूप के हिसाब से अगर वो इंक्रीमेंटेड लूप है तो वहाँ पे इंक्रीमेंट ऑपरेटर का इस्तेमाल करना है। उसके बाद अगर वो डिक्रीमेंटेड ऑपरेटर है तो वहाँ पे डिक्रीमेंट का इस्तेमाल करना है, और उसके बाद आपको वाइल के बाद एक्सप्रेशन को लिख देना है। तो चलिए ये रहा बेसिक सिंटैक्स। हम लोग बढ़ते हैं अपने कोड के ऊपर। देखिए जैसे मैं यहाँ पे मैंने डिक्लेयर किया एक वेरिएबल, मैंने लिया आई, जिसका टाइप मैंने लिया ले लिया int, और यहाँ पे मैंने रखा वन। ओके, अब मैं यहाँ लिखता हूँ do, print कर दो आई का वैल्यू और आई के वैल्यू को बढ़ा दो तब तक जब तक कि आई का value less than equal to five है। यहाँ पे देखिए चूंकि do while statement में जो कंडीशन वाला पार्ट होता है, जो वाइल के साथ आप लिख रहे हैं वो आप बाद में लिख रहे हैं, इसीलिए do while loop को एंट्री लेवल लूप नहीं करके एंड लेवल लूप भी कहा जाता है, एग्जिट लेवल लूप भी कहा जाता है। यहाँ पे आपको मैं अभी दिखाऊंगा आगे इस वीडियो में कि एग्जिट लेवल लूप का मतलब क्या होता है। अभी फिलहाल इसको हम लोग रन करवा के देख लेते हैं कि इसका आउटपुट एक से पाँच आ भी रहा है कि नहीं। देखिए आप यहाँ पे देखेंगे कि जो आउटपुट आएगा इसका, चूंकि आपने कोड लूप का ऐसा लिखा है, आपने इनिशियलाइज किया आई नाम के वेरिएबल को एक से और उस आई के वैल्यू को आप बढ़ाते जा रहे हैं, और यहाँ आपने कंडीशन लिखा है कि जब तक एक से पाँच ना हो जाए, तो आप आउटपुट में यहाँ देख रहे हैं कि एक से पाँच बिल्कुल ये आ गया। लेकिन आखिर ये एग्जिट लेवल लूप होता क्या है, बहुत ध्यान से इस बात को समझेंगे। ये आपका एग्जिट लेवल लूप है। देखिए एग्जिट लेवल लूप की खास बात ये होती है कि अगर आप यहाँ पे कोई एक गलत वैल्यूज आप इनिशियलाइज कर दें और यहाँ पे आप आपने चूंकि एंट्री लेवल पे यहाँ पे कंडीशन नहीं लगाया, कंडीशन यहाँ पे नहीं लिखा लगा हुआ है, कंडीशन जो है condition is not written here, तो आप देखेंगे कि जो ये जो कंट्रोल होगा ना वो आई के इस दस के लिए जो कि पाँच से छोटा या पाँच के बराबर नहीं भी है तो भी कंट्रोल यहाँ अंदर चला जाएगा और दस को ये प्रिंट कर देगा, और उसके बाद आई का वैल्यू बढ़ के इलेवन हो जाएगा जो कि पाँच से छोटा नहीं है या पाँच के बराबर नहीं है। लेकिन फिर भी do while loop जो है उसने एक बार अलाउ तो कर ही दिया कंट्रोल को लूप के बॉडी के अंदर जाने के लिए, तो एक बार ही एटलीस्ट ये अलाउ हो गया और देखिए आपका आउटपुट यहाँ पे दस आ गया। तो हम लोग इसलिए लिख सकते हैं कि एग्जिट लेवल लूप जो होता है it allows at least it allows the control to go inside of the loop at least once, कम से कम ये एक बार तो अलाउ कर ही देता है। ओके, तो चलिए ये चीज़ आप लोगों के समझ में आ गई होगी, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। तो अब, अब जो है इस चीज़ को मैं यहाँ से हटा दे रहा हूँ। अब मैं ऐसा करता हूँ कि यहाँ पे सपोज मैंने लिख दिया फाइव, मुझे लूप चलाना है फाइव से वन तक, तो फाइव से वन तक मुझे लूप चलाना है। मैंने इनिशियलाइज, इनिशियलाइज कर दिया फाइव से इस अपने एक वेरिएबल को, और यहाँ मैंने आई का वैल्यू प्रिंट किया, और मैं यहाँ पे आई माइनस माइनस लिखूंगा चूंकि मुझे हायर टू लोअर जाना है, और यहाँ पे मैं फाइव टू वन मैंने यहाँ पे लिख दिया। मतलब इसका क्या मतलब हुआ कि आई का वैल्यू मैंने पाँच रखा है, उसके बाद मैंने लिखा कि ऐसा करो लूप के अंदर तब तक कंट्रोल को घुमाते रहो जब तक कि आई का वैल्यू पाँच से ज़्यादा या पाँच के बराबर नहीं है, और फिर यहाँ पे मैंने आई माइनस माइनस लिख करके आई के इस वैल्यू को डिक्रीज भी किया है पाँच से चार, चार से तीन, तीन से दो और दो से एक, एक से ज़ीरो भी होगा, लेकिन उस ज़ीरो के लिए फिर कंडीशन फॉल्स हो जाएगा चूंकि ज़ीरो जो है वो एक से ना तो ज़्यादा होगा और ना तो एक के बराबर होगा। तो आप देखेंगे कि जो आउटपुट आपका है वो हायर टू लोअर आ गया, फाइव फोर थ्री टू वन आ गया। तो इस तरह से हम लोगों ने सीखा कि वाइल लूप को कैसे इंक्रीमेंटेड वे में लिखते हैं, वाइल लूप को कैसे आप डिक्रीमेंटेड वे में लिखते हैं, do while loop को सॉरी, और do while loop को आप कैसे कहते हैं कि ये एग्जिट लेवल लूप है, और एग्जिट लेवल लूप होता क्या है, क्यों exit level loop at least एक बार अलाउ कर देता है कंट्रोल को लूप के बॉडी के अंदर जाने के लिए। अब सवाल ये उठता है कि क्या अगर मैं यहाँ पे लिख लूँ, सपोज मैं ऐसा लिख देता हूँ कि डू, ओके, यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्रिंट एल एन, सपोज मैंने लिख दिया हेलो वर्ल्ड। ऐसा लिखने के बाद अगर मैं यहाँ पे लिखूं वाइल टू इक्वल्स टू, मतलब कि जब तक दो बराबर है दो के। देखिए ऐसा लिखने से क्या होगा, मैं इसको एग्जीक्यूट नहीं कराऊंगा, आप लोग इसका प्रैक्टिकल कर लेंगे अपने अपने सिस्टम पे। ये दो तो हमेशा बराबर है दो के, तो ये इंडिफिनिट लूप चला देगा, इसका आउटपुट हेलो वर्ल्ड आता ही रहेगा ऑलवेज, आप लूप के अंदर से निकलेंगे ही नहीं। आप यहाँ पे अगर टू इक्वल्स टू के जगह आप कोई भी एक वैल्यू ले लें, मान लिया टेन, जब तक टेन छोटा है थर्टी फोर से, तो टेन तो हमेशा छोटा रहेगा थर्टी फोर से, तो इसका भी output indefinite times hello world ही आएगा। आप यहाँ पे कोई अदर लॉजिकल एक्सप्रेशन भी लिख सकते हैं, जैसे जब तक कि थर्टी फोर बराबर है, बड़ा है सॉरी फाइव से, तो थर्टी फोर तो हमेशा फाइव से बड़ा होगा, तो आप इसका भी आउटपुट देखेंगे कि जो आउटपुट इसका भी आ रहा है वो हेलो वर्ल्ड हमेशा ही प्रिंट करता चला जा रहा है। इसी ढंग से अगर आप लिखते हैं कि जब तक कि टेन जो है that is not equal to नाइन, तो टेन जो है वो कभी भी नाइन के इक्वल नहीं होगा। तो मतलब इस तरह से मैं ये समझाना चाह रहा हूँ आप लोगों को कि जहाँ पे कंडीशन लिखा जाता है वहाँ पे आप ऐसा भी कुछ लिख सकते हैं। इसके अलावा और भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्टेटमेंट आप लिख सकते हैं। तो ये ये मैंने ऐसे समझा दिया। अब देखिए सपोज कि मैं एक वेरिएबल लेता हूँ आई, या कुछ और भी ले सकते हैं, जिसमें मैंने रख दिया वन। ओके, अब मैं ये चाह रहा हूँ कि मैं यहाँ पे वन टू टेन प्रिंट करवाऊँ, तो मुझे यहाँ लिख देना है वन टू टेन प्रिंट करो, जैसा कि मैंने वन टू फाइव भी प्रिंट कराया था अभी एक एग्जांपल देके। लेकिन देखिए अभी बहुत ध्यान से इस पार्ट को देखिएगा, बिल्कुल भी इस पार्ट को स्किप नहीं कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ। अगर ये मुझे कहा जाए कि आप वन टू टेन सारे ऑड नंबर्स को प्रिंट करो, तो देखिए one is the odd number, मेरा जो इनिशियल वैल्यू है वो ऑड वैल्यू ही है, वन जो है वो ऑड नंबर है। तो अगर मैं यहाँ प्रिंट करूँ आई को, कोई बात नहीं है, आई प्रिंट हो गया, आई एक ऑड नंबर है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं आई के वैल्यू को दो से बढ़ा दूं, तो किसी भी ऑड नंबर में जब आप दो ऐड करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वो अगेन एक ऑड नंबर होगा। तो यहाँ पे आपका जो लूप है वो एक से दस तक भाया टू फोर सिक्स नहीं जाके एक के बाद सीधा, चूंकि दो से इंक्रीमेंट हो रहा है तो एक के बाद सीधा तीन हो जा रहा है, तीन के बाद पाँच हो जा रहा है, पाँच के बाद सात हो जा रहा है और सात के बाद नौ हो जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये जो आपका आउटपुट है वो एक तीन पाँच सात नौ आ रहा है। बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, अक्सर पूछा जाता है, इसलिए मैंने ये बात डिस्कस कर दिया। अब देखिए यहाँ पे अगर आपको कहा जाए कि नहीं आप एक से दस तक ही भाया टू फोर सिक्स आपको लूप चलाना है, लेकिन ऑड नंबर ही प्रिंट करना है, तो मैं यहाँ पे एक फिल्टर लगा देता हूँ कि अगर आई के वैल्यू को दो से डिवाइड करने पे वन बचे, या आप चाहें तो यहाँ ऐसा भी लिख सकते हैं कि अगर आई के वैल्यू को दो से डिवाइड करने पर ज़ीरो नहीं बचे, it means number is odd number, तो भैया प्रिंट कर दो आई को, और उसके बाद आई को मैं एक से ही मैं बढ़ा देता हूँ। मैंने इफ़ का स्कोप ऑपरेटर इसलिए नहीं दिया क्योंकि इफ़ का जो स्कोप ऑपरेटर है वो एक स्टेटमेंट अगर किसी भी इफ़ में एल्स में हो या इवन लूप के बॉडी में भी हो तो आपको कभी भी स्कोप ऑपरेटर देने की ज़रूरत है नहीं। आप चाहे तो दे भी सकते, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे जब आप इसको एग्जीक्यूट कराएंगे तो आप पाएंगे कि यहाँ पे जो आउटपुट आएगा वो एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार ना आके एक के बाद तीन, तीन के बाद पाँच, पाँच के बाद सात, सात के बाद नौ आएगा, क्योंकि प्रिंटिंग का काम जो हो रहा है वो तभी हो रहा है जब रिमाइंडर जो है दो से डिवीजन के बाद वन बच रहा है। तो देखिए ये आपके सामने आउटपुट है एक तीन पाँच सात नौ आ रहा है। इसी ढंग से अगर आपको कहा जाए कि इवन को प्रिंट करना है तो आप यहाँ पे फिल्टर लगा सकते हैं कि अगर दो से डिवीज़न के बाद ज़ीरो बचता हो या वन नहीं बचता हो तो उस केस में ही सिर्फ प्रिंट करना। तो आप आउटपुट में देखेंगे कि एक के लिए आया, लेकिन एक का जो एक के साथ जब दो से डिवीज़न के बाद रिमाइंडर आया वो कभी भी ज़ीरो नहीं आएगा। और मैंने यहाँ पे लिख रखा है फिल्टर में कि जब भी ज़ीरो आए दो से डिवीज़न के बाद तभी और सिर्फ तभी प्रिंट करना है। तो ये देखिए आपका आउटपुट दो के बाद चार, चार के बाद छः, छः के बाद आठ, आठ के बाद दस आ गया। तो इसी ढंग से अगर मैं यहाँ पे चाहूँ तो अगर इवन नंबर मुझे प्रिंट करना है तो मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ कि प्रिंट करो आई को, और मैं यहाँ पे क्या कर दे रहा हूँ कि आई को दो से बढ़ा दे रहा हूँ। तो इससे क्या हो रहा है कि ये लूप का लूप का जो स्टेटमेंट है ना, वही एक के बाद देखिए यहाँ एक के बाद तीन आ रहा है। बहुत ध्यान से, ये बहुत बड़ा मिस्टेक है। अभी आप देखेंगे आउटपुट को बहुत गौर से इस पार्ट को देखिएगा, ये ये भी मिस्टेक अक्सर स्टूडेंट्स के द्वारा होता है और बहुत ध्यान से इसको देखेंगे। मैंने यहाँ पे बहुत आसानी से ये समझ लिया कि चलिए मैं तो वन के साथ ले रहा हूँ, लेकिन देखिए ये ये ऑड इवन नंबर ना प्रिंट करके इसने ऑड नंबर प्रिंट कर दिया, जबकि आपको प्रिंट क्या करना था, इवन नंबर। अगर आप यहाँ पे टू ले लेते हैं इनिशियल वैल्यू, ये सोच के बिल्कुल आपको सोचना होगा कि एक से दस के बीच में जो पहला इवन नंबर है वो मेरा क्या है, एक ना हो के दो है, तो मैंने यहाँ पे दो ले लिया। अब क्या होगा कि जो पहला पहली बार जो प्रिंट होगा आई का वैल्यू तो टू प्रिंट होगा, उसके बाद आई का वैल्यू दो से बढ़ जाएगा, मतलब कि चार हो जाएगा। तो आप देखेंगे आउटपुट में कि इसका आउटपुट पिछले तरह बार की तरह एक तीन पाँच सात नौ ना आके दो चार छः आठ दस आ रहा है। तो ये भी एक बहुत कॉमन मिस्टेक है, लोग जल्दीबाजी में ऐसा लिख देते हैं कोड, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। देखिए यहाँ पे आपके सामने दो चार छः आठ दस ये आ गया। तो उम्मीद है कि इस वीडियो से आप लोगों का ये कॉटलिन में जो है do while statement का सिंटैक्स और डिफरेंट प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स जो है वो बिल्कुल भी क्लियर हो गया होगा। अगर ऐसा हुआ है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, कमेंट बॉक्स में अपना सजेशन बिल्कुल दें। आप लोगों का ये सजेशन जो है हम लोगों को मोटिवेट करता है। अगर कोई और वीडियो किसी टॉपिक पे चाहिए तो सजेशन में वो कमेंट बॉक्स में ही आप लोग लिख दें, उस उस पर्टिकुलर टॉपिक पे मैं वीडियो बनाकर फिर पब्लिश कर दूंगा। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल बटन को हिट कर दें, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks, thanks a lot.